नमस्कार, CHAMPION के नए एडिशन में आपके साथ मैं हूं साकिब सुमन और CHAMPION के इस नए एडिशन में अलग-अलग शख्सियत जो खेल जगत से जुड़ी हुई हैं उनसे हम आपको रूबरू कराने वाले हैं। उनके बारे में हम आपको बताएंगे, ना सिर्फ उसके खेल के बारे में बल्कि खेल के आगे के पहलू के भी बारे में हम आपको बताएंगे कि आखिर खेल के अलावा उनको किन-किन चीज़ों में दिलचस्पी है और किस तरीके से वो अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। आज मेरे साथ इस कार्यक्रम में हिंदुस्तान की एक जानी मानी SHOOTER GAURISHEORAN मौजूद हैं। सबसे पहले गौरी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you Saket.
आ, गौरी, इस बंदूक का शौक जो दर्शक इस वक्त देख पा रहे हैं, आपको कब से हुआ?
ये मैंने शुरू किया था सिक्स स्टैंडर्ड में पहली बारी और फिर मैंने पहली बार जब मैंने स्टेट खेला तो मेरे मेडल्स आए और उसके बाद मैंने सोचा कि शायद मुझे प्रोफेशनली ट्राई करना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म।
Then I started in eleventh, मैंने ढंग से स्टार्ट करी प्रैक्टिस एंड then उस स्टेट में I was the best shooter of the state, I got the award.
ji. हाँ। हम्म, हम्म।
तो उसके बाद मुझे मोटिवेशन मिली और ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस करने की and in that same year I got selected in the Indian team.
Ji.
So उसके बाद से since eleventh standard I been doing, I been I been in the Indian team.
आ, सफ़र जैसा आगे चल रहा है गौरी आपका, उसमें बहुत सारी चीज़ें और भी देखने को मिल रही हैं। तैयारियां किस तरीके से चल रही हैं? अभी सैफ गेम्स में आ, GOLD MEDAL लेकर के आप आई, तो किस तरीके से अपने आप को तैयार करते हैं गौरी आप?
काफ़ी काफ़ी सारे एस्पेक्ट्स इसमें होते हैं, mental training, physical training, nutrition और टेक्निकल ट्रेनिंग तो है ही।
जी।
तो इन सबको कंबाइन करके एक पूरा प्रोसेस तैयार करना और हर एक चीज़ को इंडिविजुअली प्रिपेयर करना हर एक चीज़ के लिए। So it's a long process but tiring है, बट ऑब्वियसली नेसेसरी है।
जी। हिंदुस्तान के लिए जब भी कोई खिलाड़ी पदक लेकर के आता है तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उसके पीछे की मेहनत को भी हम जानें, उसके पीछे की मेहनत को भी हम समझें। ऐसे में गौरी के खेल को तो हम जान ही रहे हैं और, अ, गौरी के खेल के साथ-साथ हम लोग ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो, अ, संयम की बात गौरी कर रही हैं या फिर जिस तरीके से फोकस एक ज़रूरी होता है, क्योंकि आप अगर, अ, पीछे ज़माने में चले जाएं तो आपको याद होगा कि, अ, जब अर्जुन से कहा गया कि निशाना लगाओ, तो कमोबेश उसी तरह की चीज़ें होती हैं। और गौरी हमारे साथ हैं जिनसे हम बहुत सारी चीज़ें जानने की कोशिश करें, पहले खेल के बारे में, उसके बाद गौरी की ज़िंदगी को भी टटोलने की कोशिश करेंगे, बहुत सारी चीज़ें वहाँ से भी जानने की कोशिश करेंगे। गौरी, अ, कंसंट्रेशन ये बहुत ज़रूरी है एक SHOOTER के लिए। कैसे हासिल करते हैं? क्योंकि ये तो एक ऐसी चीज़ है जो कि युवा पीढ़ी को भी जाननी चाहिए कि कैसे कंसंट्रेट किया जाए।
हाँ जी साकेत, तो आ, हमारे को मेंटल ट्रेनिंग इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा मैच बहुत ही प्रिसाइज है and shooting is a very mental game. तो इसमें हमारे को माइंड कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंड मेडिटेशन होती है, योगा होता है, तो और अपने माइंड को ट्रेन करना कि मैच के टाइम पे कैसे मैच प्रेशर को हैंडल करना है, तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं।
अगर कभी ऐसा हुआ क्या कि बचपन में वो जब फिल्मों में हम लोग देखते थे गोलियां चलती थी, उसकी आवाज़ आती थी, ठाएं ठाएं की आवाज़ आ रही हो या किसी और तरीके से आवाज़ आ रही हो, तो क्या वो आवाज़ कभी आपको खींचती थी क्या अपनी तरफ कि मुझे जाना है?
हाँ, तो जब से मैंने शूटिंग पहली बारी स्टार्ट करी उसके बाद से ये सारी चीज़ें मुझे बहुत अट्रैक्ट करती थी।
जी।
तो सारे गन्स, डिफरेंट टाइप की एमुनेशन, तो ये सारी चीज़ें मतलब मुझे हमेशा से बहुत इंटरेस्ट था।
जी। ऐसे में एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जब भी आप जाती हैं किसी कंपटीशन में और उसके बाद अब आपकी बारी है, अब आपको निशाना लगाना है, उससे पहले GAURISHEORAN के दिमाग में क्या चलता है, क्या थॉट्स आते हैं उस समय, कैसे खुद को काम एंड कूल करती हैं?
हाँ जी साकेत, तो आ, हमारे कंपटीशन से पहले हम अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करते हैं कि गेम में जाना है तो एक रूटीन होता है मैच से पहले कि how do you prepare yourself for a competition. तो self talk is one of the most important things कि खुद को समझाना पड़ता है कि कोई इंपॉर्टेंट कंपटीशन आ रहा है, तो मैच प्रेशर तो सबको ही होता है, तो अपने आप को समझाना कि कैसे उस प्रेशर को हैंडल करना है, तो खुद से बात करके खुद को मैच के बीच में भी समझा के कि अगर बीच में मैच अच्छा नहीं हो रहा है या फिर बहुत अच्छा हो रहा है तो खुद को माइंड को कैसे कंट्रोल करना है उस ड्यूरेशन में, तो वो सीखना पड़ता है।
हम्म, हम्म। मुश, मुश्किल होता है?
हाँ, मतलब काफ़ी टाइम लग जाता है, but I think practice makes a man perfect, तो ओवर टाइम सबको समझ आ जाता है।
जी। अच्छा, सबसे पहला टूर्नामेंट जिस पर आपका GOLD आया, उस टूर्नामेंट में शुरू से ही आप मतलब कूल रख पा रही थी अपने दिमाग को, या वहाँ पर कहीं ऐसा था कि अब तो पदक बिल्कुल GOLD मेरे पास है?
स्टार्टिंग में मैच प्रेशर ऑब्वियसली डेफिनेटली ज़्यादा होता है क्योंकि जब आप पहली बारी कोई मैच खेलने जाते हैं तो आपको मेंटली भी एक प्रेशर होता है कि परफॉर्मेंस का, और धीरे धीरे वो कम होता है, लेकिन फर्स्ट कंपटीशन में तो डेफिनेटली मुझे प्रेशर था और उसको कंट्रोल करने के लिए मतलब मैंने वही मेंटल ट्रेनिंग की हेल्प ली, लेकिन फर्स्ट कंपटीशन में तो it was tough to control.
जी। हम्म। क्या होता है, आज आज जरा दर्शकों को भी बताते हैं कि मेंटल ट्रेनिंग किस तरीके से होती है, क्या होती है उसमें?
ब्रीदिंग टेक्निक्स भी काफ़ी यूज़ होती हैं क्योंकि मैच के टाइम में आपको अपनी ब्रेथ कंट्रोल करनी होती है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए ब्रीदिंग टेक्निक्स होती हैं, holding your breath for a while and then keeping your mind calm, तो मेडिटेशन टेक्निक्स होती हैं, तो ये सारी चीज़ें सब इंक्लूड करके मेंटल ट्रेनिंग होती है।
हम्म। जी।
जी। अ, अब आगे किस तरीके से टारगेट कर रही हैं, क्या दिमाग में है, क्या और चाहिए, किन किन टूर्नामेंट्स के लिए तैयारी कर रही हैं गौरी?
अभी नेशनल्स अभी ख़त्म हुए हैं जी, और अभी नेक्स्ट ट्रायल्स आएंगे फरवरी में, उसके बाद uh, सारी सिलेक्शन प्रोसेस शुरू होएगा OLYMPICS के लिए। So next aim obviously Olympics रहेगा।
हम्म, एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म होगा ओलंपिक। अगर सिलेक्शन हम चाहते हैं कि गौरी को पूरी जो दर्शक देख रहे हैं वो भी विश करें गौरी को कि वो ओलंपिक के लिए सेलेक्ट हो जाएं और ट्रायल में अच्छा प्रदर्शन करें, लेकिन ओलंपिक एक बहुत बड़ा पोडियम होगा जहां पर जाना और जहां पर परफॉर्म करना, और बहुत सारे ऐसे देश के बड़े-बड़े बिंद्रा जैसे शूटर्स भी आए हैं देश में जिन्होंने पदक भी लिया है। अ, कितना टफ होगा ओलंपिक में जाना, उसका एक दबाव किस तरीके का होगा?
हाँ जी साकेत, तो कंपटीशन तो बहुत टफ है ही ऑब्वियसली, और इसके लिए प्रिपरेशन का भी प्रोसेस लंबा चलता है। तो अभी ऑलमोस्ट छः सात आठ महीने रह गए हैं, तो उससे पहले ही सिलेक्शन हो जाती है दो तीन महीने पहले। तो ये वाले सारा पीरियड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और uh, क्योंकि इंडिया में ही शूटिंग का लेवल बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा है अभी, तो उनके साथ compete करना और ओलंपिक के लिए सिलेक्ट होना ही in itself is a very big deal. तो I will work really hard for it, बाकी जो भी है देखो।
जी। अ, आपको लगता है गौरी कि अ, अब उस दौर में आप हैं जहां पर शूटिंग को भी एक पहचान मिल चुकी है इंडिया में, रिकॉग्नाइज़ कर रहे हैं लोग, प्लेयर्स को रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है। इससे पहले होता था कि हिंदुस्तान में सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट को ही रिकॉग्निशन मिलती थी, अब बाकी SPORTS के प्लेयर्स को भी रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है। तो इससे कितना मोटिवेट होते हैं और इसका कितना प्रेशर होता है?
आ, ये चीज़ हाँ, अब तो शूटिंग को काफ़ी रिकग्निशन मिल रही है, जैसे कंसिडरिंग बाकी SPORTS को भी पहले नहीं मिलती थी, और अब SPORTS को काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रही है, क्रिकेट को छोड़ के भी बाकी सारे SPORTS रिकग्नाइज़ हो रहे हैं।
जी।
तो I think सारे यंग एथलीट्स के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि उनको जागरूकता मिल रही है कि बाकी SPORTS में भी आप जा सकते हैं, तो उनकी प्रिपरेशन के लिए अब आपको कोचेस भी प्रोवाइड होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आगे वाली जनरेशन के लिए प्रिपेयर करना और स्टार्ट करना कोई ऐसा स्पोर्ट ईजियर रहता है।
जी। अ, अब एक चीज़ और मैं आपसे यहाँ जानना चाहता हूँ कि अब तो तैयारियों की ही बारी है, लेकिन अ, क्या कभी ऐसा हुआ गौरी कि बैक टू बैक ख़राब चल रहा है, अच्छा नहीं चल रहा बिल्कुल भी, और जो एक्सपेक्ट आप कर रही हैं उस हिसाब से हो नहीं रहा, और निराशा अ, से घिर जाती हैं क्या कभी, ऐसा भी होता है?
जी सर, तो आई थिंक 2017 में मेरा पूरा साल परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं थी, तो ख़ुद को अपने उस फेज़ से बाहर निकालना कि you can do better again, तो वो वाला फेज़ काफ़ी आई थिंक सबकी लाइफ में आते हैं, सारे एथलीट्स की लाइफ में अप्स एंड डाउन्स तो होते ही हैं।
हम्म।
तो going through that down phase खुद को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन you have to keep going.
Is all I
कैसे, मतलब वो दौर अगर आप फिर से एक बार हमारे दर्शकों के सामने रखना चाहें, फैमिली का किस तरीके से एक सपोर्ट उस समय मिलता है, फादर का स्पेशली?
तो मेरी फैमिली ने हमेशा, आई थिंक उनकी वजह से ही I got out of that zone. तो मेरी फैमिली ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया है कि डिस्पाइट कि अगर नहीं भी अच्छा चल रहा है, they never demotivated me, they were always like कि कोई बात नहीं, आगे अच्छा हो जाएगा। So they always help me move on from that phase कि अभी नहीं अच्छा हो रहा है तो आगे अच्छा हो जाएगा, क्योंकि अगर तुम प्रैक्टिस करते रहोगे तो you you will get the results.
हम्म, अ, ये हम चाहेंगे कि जनता टीवी के माध्यम से आप जो तमाम दर्शक इस वक्त देख रहे हैं, वो भी, उनको भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमेशा तूफ़ान लंबे वक्त के लिए नहीं आता है, वो आता है और थोड़ी तबाही मचा करके वो चला जाता है। ठीक उसी तरीके से परेशानियां भी हैं और बुरा दौर भी है, वो हमेशा नहीं रहता। तो गौरी, आप कुछ कहना चाहेंगे जो यूथ्स इस वक्त आपको देख रहे हैं कि जो डिमोटिवेट हो रहे हैं या बुरे दौर से गुजर रहे हैं?
कि आई थिंक लो पॉइंट्स अगर आप रियलाइज़ नहीं करोगे कि इम्पोर्टेंस क्या है, अगर आपको इम्पोर्टेंस रियलाइज़ करनी है अपने अचीवमेंट्स की, तो I think you have to stay in your low to realise about the best parts of your competition and games. लेकिन uh, सबकी ज़िंदगी में ऐसा पार्ट आता है, हमेशा कोई पीक पे नहीं होता है, हमेशा कोई जीत नहीं रहा होता है, चैम्पियंस भी कई कॉम्पिटिशन्स हारते हैं, तो you just have to keep on going and giving your best.
बिल्कुल, और तभी हमने अपने इस कार्यक्रम का नाम ही CHAMPION रखा है, और जिसमें हम लगातार चैंपियंस को लेकर के आपके सामने आ रहे हैं ताकि आप भी उनकी ज़िंदगी से थोड़ा सा इंस्पायर हो पाएँ। और एक चीज़ और है, आ, SHOOTER की खासियत क्या होती है?
Hmm, तो I think keeping a very calm mind, खुद को बहुत ही ज़्यादा काम एंड कंपोज रखना, और specially during your match, I think that would be it.
hmm, ठीक है, चलिए हमने यहाँ पर गौरी के खेल के बारे में बहुत कुछ बातें कर ली हैं, कुछ चीज़ें और भी रही होंगी उसको भी हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकेंगे। ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे तो गौरी की ज़िंदगी को भी टटोलने की कोशिश करेंगे कि एक SHOOTER की ज़िंदगी किस तरीके से होती है, कितना कड़ा अभ्यास उनको करना पड़ता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपार्ट फ्रॉम गेम होंगी।
Uh, स्वागत है आपका CHAMPION में। साकेत, आप मुझसे और कोई सवाल पूछना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, तो देखिए जिम्मेदारी तो काफ़ी कुछ गौरी ने उठा ली है कि ब्रेक के बाद स्वागत वो कर रही हैं। चलिए सवाल पूछने की जो जिम्मेदारी मेरी है वो मैं पूछता हूँ। अब गौरी, एक सिर्फ और एक सिर्फ सिंपल लड़की के तौर पर गौरी कब अपनी ज़िंदगी जी पाती है, क्योंकि हाथ में पिस्टल है और <laughs> हंसी बयां कर रही है कि एक सिंपल ज़िंदगी गौरी जी पा रही है या फिर इन बंदूकों के इर्द गिर्द ही पूरी ज़िंदगी कट रही है?
मोस्टली तो यही रहता है कि कॉम्पिटिशन्स के लिए ट्रैवल इतना करना पड़ता है कि चंडीगढ़ में घर पे रहने का टाइम ही बहुत कम मिलता है, तो नॉर्मल लाइफ जीने का तो टाइम बहुत ही कम होता है क्योंकि कॉम्पिटिशन्स इतने रेगुलरली होते हैं।
मिस करती हैं?
हाँ जी, कभी-कभी बीच में ऑब्वियसली लगता है कि घर पे रहूँ थोड़े टाइम अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँ, लेकिन वो हो नहीं पाता।
जब दोस्तों की बात की जाए तो सर्कल बहुत बड़ा है या चुनिंदा लोग हैं?
आई थिंक चुनिंदा लोगों का ही सर्कल बेस्ट रहता है, तो मेरे सारे मोस्टली सारे चंडीगढ़ में दोस्त हैं, कुछ गुड़गांव में भी हैं, पर सबसे क्लोज फ्रेंड्स जो हैं वो चंडीगढ़ में हैं।
हम्म। जब ये पूरा टाइम मिलता है कि आज का एक दिन है गौरी के पास जिसको गौरी जी सकती है अपने तरीके से, कोई अभ्यास के लिए नहीं जाना, प्रैक्टिस का कोई शेड्यूल नहीं है, ना ही कोई टूर्नामेंट नज़दीक है, उस दिन को गौरी कैसे जीतती है?
उस दिन मैं वही अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करती हूँ, अपने फैमिली के साथ, पर जिम तो एक रूटीन है ही, तो जिम तो I love to do, तो वो मैं मिस नहीं करती। उसके अलावा कभी मूवी के लिए चले गए या फिर फ्रेंड्स के साथ कॉफ़ी के लिए चले गए या फिर फैमिली के साथ डिनर के लिए, तो फिर I would like to spend the day with the family and friends.
अब दोस्तों के साथ जब आप जाती हैं, मस्ती किस तरीके से करती हैं? मतलब क्या खाने में सबसे ज़्यादा पसंद है गौरी को?
मुझे इटालियन और जापानीज़ खाना बहुत पसंद है और तो जब भी हम जाते हैं हम मोस्टली इटालियन रेस्टोरेंट चूज़ करते हैं। और हम
ओके, एक चीज़ और है कि जब डाइट की बात आती है, एक एथलीट अपने डाइट को लेकर बहुत ही स्ट्रिक्ट होता है क्योंकि वो इधर-उधर की चीज़ें नहीं खा सकता। विराट कोहली को भी मैं सुन रहा था, विराट ने भी ये कहा कि छोले भटूरे बहुत पसंद है दिल्ली के उन्हें, लेकिन वो दो साल तीन साल के बाद कभी एक दिन जब उन्हें चीट डे मिलता है तो वो उस चीट डे में छोले भटूरे खाना बहुत पसंद करते हैं। आपको अगर चीट डे मिले तो तो भी आप इटालियन की तरफ जाएंगे या कोई देसी खाना है कुछ ऐसा?
हाँ, मुझे देसी खाना भी बहुत पसंद है, मुझे भी छोले भटूरे बहुत पसंद है। और तो जिस दिन चीट डे मिलता है तो कभी-कभी मूड पे डिपेंड करता है, कभी इटालियन खा लिया, कभी इंडियन खा लिया। तो स्ट्रीट फूड भी मुझे बहुत पसंद है, गोलगप्पे हो गए, तो इंडियन डेजर्ट्स भी अच्छी लगती हैं, तो वो मूड पे डिपेंड करता है, जो भी सबका मन करता है उस दिन तो हम वही खाते हैं।
हाँ, तो दर्शकों के लिए जानना ज़रूरी है कि अगर गौरी आज की तारीख में हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं, सेलिब्रिटी अगर हैं गौरी, तो इसका मतलब ये नहीं कि गौरी को गोलगप्पे पसंद ना हो।
हाँ जी।
तो अमूमन हर हिंदुस्तानी लड़का हो या लड़की, आज की तारीख में सबको गोलगप्पे तो वो खाते ही हैं। अच्छा, घर में गौरी किसके ज़्यादा सबसे ज़्यादा करीब हैं, मम्मी के, पापा के, भाई के?
आ, भाई के। हाँ
तो उनका सिलेक्शन भी हो गया एससीएस में?
हाँ जी, तो अभी कल ही न्यूज़ मिली थी, तो सब बहुत खुश हैं।
जी।
अभी आज वापस जाके I want to celebrate with him, तो
तो मतलब वो भाई बहन में लड़ाई कम मस्ती ज़्यादा।
हाँ डेफिनेटली पहले लड़ाई ज़्यादा होती थी, मस्ती कम, बट अब मस्ती ज़्यादा होती है।
आप वो भी SHOOTER हैं तो उनके साथ भी अभ्यास करते होंगे आप?
आ, अभी उसने एच सी एस की तैयारी के लिए दो साल से तो शूटिंग छोड़ रखी थी, बट उससे पहले तो हम सारे इंटरनेशनल्स वगैरह कॉम्पिटिशन्स में भी हम साथ ही जाते थे, तो फिर वो बॉन्ड एक इंक्रीज़ हो ही जाता है साथ रहने में, साथ खेलने में।
हम्म। तो आपका तो पूरा फोकस इसी पर है या आप भी सोच सोच रही हैं?
मेरा Uh, मेरे को आगे फ़ैशन परस्यू करना है, so I want to go बाहर एंड स्टडी फ़ैशन। तो अभी उसके लिए मैं कॉलेजेस के लिए भी एप्लीकेशंस फिल आउट कर रही हूँ, तो इस साल नेक्स्ट ईयर अप्लाई कर रही हूँ बाहर जाने के
तो क्या हम एक बेहतरीन SHOOTER को, को आने वाले दिनों में दूसरे किरदार में देखते हुए नजर आएंगे?
लिए। हाँ जी, फ़ैशन की फील्ड में मैं डेफिनेटली जाना चाहूँगी शूटिंग के साथ।
शूटिंग के साथ, ये दर्शकों के लिए एक अच्छी बात है कि शूटिंग के साथ गौरी जाना चाहेंगे उधर। ऐसा नहीं है कि शूटिंग को अलविदा कह देंगे, क्योंकि शूटिंग के ज़रिए हिंदुस्तान को बहुत उम्मीदें हैं गौरी आपसे। अ, गौरी, फेडरेशन की अगर हम बात करें, उसका भी एक बहुत बड़ा रोल होता है कि अपने एथलीट्स को वो किस तरीके से प्रमोट कर रहा है, किस तरीके से आगे बढ़ा रहा है। कुछ कहना चाहेंगे, फेडरेशन से कितना सपोर्ट मिल रहा है?
हाँ, डेफिनेटली फेडरेशन की वजह से ही अब आज शूटिंग का लेवल इतना है, क्योंकि पहले तो लोगों को शूटिंग के बारे में इतना पता ही नहीं होता था। तो फेडरेशन ने इतनी सबको जागरूकता दी है कि शूटिंग भी एक स्पोर्ट है जो आप परस्यू कर सकते हो, और उसमें भी सारे कोचेस प्रोवाइड करना, फिजियोथेरेपिस्ट और मेंटल ट्रेनर्स, सारे कोचिंग कैंप्स में हमें जो ट्रेनर्स मिलते हैं, कोचेस मिलते हैं, तो उनसे हमें ऑब्वियसली एक अच्छे लेवल तक और INTERNATIONAL लेवल पे अच्छा परफॉर्म करने के लिए हमें हेल्प मिलती है।
बिल्कुल, ये बहुत ही अहमियत रखती है बात कि फेडरेशन का जब तक सपोर्ट नहीं होगा तब तक किसी भी SPORTS पर्सन के लिए आगे बढ़ पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब फिर से आते हैं गौरी की पर्सनल लाइफ पे। गौरी टीवी देखती हैं?
टीवी नहीं, लैपटॉप, नेटफ्लिक्स।
नेटफ्लिक्स, हाँ, इसका भी एक क्रेज़ बहुत चढ़ा हुआ है। आ, आ, लेकिन जब तक नेटफ्लिक्स नहीं था, और अगर आप बॉलीवुड की अगर हम बात करें गौरी, तो आपके favourite stars?
Jacqueline Fernandez and Deepika Padukone would be my favourite.
और हीरो में?
Ranbir Kapoor.
Okay, चलिए रणवीर सिंह का नाम नहीं लिया आपने। <laughs>
हाँ जी।
आ, कुछ ऐसे गीत हैं गौरी जो आप कभी अकेले बैठी हैं तो गुनगुना लेती हैं और वो आपके दिल के बहुत करीब है?
मुझे गाने सुनना बहुत पसंद है। मतलब दिन में, मतलब अगर मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ तो भी मेरे गाने चल रहे होते हैं, गाड़ी में भी मैं गाने सुन रही होती हूँ, तो मुझे बहुत अलग अलग टाइप के गाने पसंद हैं, पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश, और उनमें भी सारे टाइप्स के hip hop, techno and then slow song, सारे टाइप के गाने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
पंजाबी एक गीत, एक गीत, एक SHOOTER की जुबानी अगर आप पंजाबी गीत सुन रहे हैं तो आप यकीन मानिए JANTA TV के अलावा कहीं नहीं मिलेगा ये आपको।
पंजाबी।
<laughs>
पंजाबी गाने अम, मुझे सिद्धू मूसेवाला, दिलजीत दोसांझ, अभी करण औजला मेरा फेवरेट है। एंड uh, उसका कोई गाना हिंट, um, उसका अभी रिसेंटली एक गाना आया था, um, उसकी मैं दो लाइनें सुनाती हूँ। ਛੱਡਣ ਦੇ ਹਿੰਟ ਤਾਂ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਅੱਖਾਂ ਨੇ, ਸੱਤ ਹੋ ਗਈ ਗਲਤੀ ਕੇ ਪੜੇ ਨਹੀਂ ਗਏ। सो
चलिए, तो ये वाकई एक दिलचस्प चीज़ है कि ऐसा नहीं है कि SHOOTER हैं तो सिर्फ हाथ में बंदूक और आ, अच्छा गौरी, आ, कभी ऐसा हुआ है कि इस आ, बंदूक के अलावा भी आप जो ओरिजिनल बंदूक है उन पर भी निशाना लगाया हो और आपका कभी ऐसा मन करता हो कि जो शार्प SHOOTER होते हैं जो पुलिस के लिए काम करते हैं, क्या गौरी कभी वैसा भी मन करता है क्या?
हाँ साकेत, करता तो है, अभी मैंने ट्राई नहीं किया है लेकिन मैं डेफिनेटली करना चाहूँगी। अभी उससे पहले आ, मुझे बारह बोर करने का बहुत मन है, शॉटगन ट्राई करने का मन है। सो, अभी यहाँ से वापस आने के बाद मैंने प्लान किया था अपने फ्रेंड्स के साथ जो शॉटगन करते हैं, तो चंडीगढ़ से रेंज पटियाला में है सबसे क्लोजेस्ट शॉटगन की, तो मैं उनके साथ जाके शॉटगन डेफिनेटली ट्राई करना चाहूँगी।
हम्म। ओके। अ, अ, गौरी को क्या डायरी लिखना भी पसंद है?
नहीं, मैं डायरी नहीं लिखती, सिर्फ शूटिंग के नोट्स की मेंटेन करती हूँ, बट लाइक जो लाइफ वाली डायरी होती है वो नहीं।
अच्छा, जब पहली बार आपने रेंज पे आप गई थी और पहला वो ट्रेनिंग सेशन कुछ याद है कि वो पहला ट्रेनिंग सेशन कैसा था और लेकर के डैड गए थे, आ, क्या था वो पहला ट्रेनिंग सेशन?
तो आ, मेरे भाई ने पहले राइफ़ल से स्टार्ट किया था शूटिंग, तो आ, तो मैंने भी फ़र्स्ट टाइम राइफ़ल ही उठाई थी।
हम्म।
तो मैं तो मतलब उस टाइम तो मैं बहुत छोटी थी, तो मुझसे उठाई भी नहीं जा रही थी, तो मुझे टेबल पे रख के शूट करना पड़ा था। एंड सो uh, मैंने थोड़े टाइम तक राइफ़ल करी फॉर अ फ्यू डेज़ और उसके बाद मैंने पिस्टल स्टार्ट करी। तो वो फ़र्स्ट ट्रेनिंग सेशंस मतलब ऑब्वियसली बहुत डिफरेंट थे एंड रिमेम्बरेबल, क्योंकि जब पहली बार मैंने गाना उठा के शूट किया तो वो फीलिंग तो बहुत ही अलग थी।
अच्छा, जब अगर अगर याद हो, हालांकि काफ़ी वक्त हो चुका है उस चीज़ को, लेकिन मैं फिर भी जानना चाहूँगा कि जब वो पहला ट्रेनिंग सेशन जब आपका ख़त्म हुआ था और आप जब घर लौटी थी तो कितनी एक्साइटेड थी घर में माँ को बताने के लिए?
मैं अपना ट्रेनिंग कार्ड जिस पे स्कोर आता है, सो वहाँ पे पेपर टारगेट था, तो जब मैंने शॉट्स चलाए और जब टारगेट पे लगे तो मैं बहुत ही खुश थी और वो कार्ड लेके मैं पूरे दिन घर में सबको दिखा रही थी कि, कि मैंने ये मारा है और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी सबको दिखाने के लिए।
जी। ऐसे उसके बाद लगातार वो ट्रेनिंग का दौर चलता गया, साथ ही साथ स्टडी और अपनी शूटिंग की प्रैक्टिस, कंपटीशन, दोनों को बैलेंस करके चलना कितना मुश्किल होता है?
Uh, क्योंकि एलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में तो बैलेंस करना बहुत ही मुश्किल था because competitions और एग्ज़ाम्स की डेट्स कई बारी बहुत ज़्यादा सेम होती थी, तो दोनों ही इतने इंपॉर्टेंट होते थे कि समझ नहीं आता था कि क्या मिस करो। बट कॉलेजेस में कॉलेज में अब ये है कि I am in D A V, तो वो बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करते हैं SPORTS पर्सनस के साथ। तो अगर जैसे कोई कंपटीशन के साथ डेट्स क्लैश हो रही हैं एग्ज़ाम्स की, तो वो बाद में ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसके साथ अभी कॉलेज में तो it's very easy to maintain and maintain the balance, लेकिन स्कूल में बहुत मुश्किल होता था।
hmm. हम्म। फिर दोनों में से कभी एक चीज़ को चुननी पड़ती होगी आपको?
हाँ, अ, पढ़ाई तो अभी बैकग्राउंड में ही थी काफ़ी टाइम से, क्योंकि शूटिंग पे ही मेन फोकस था।
हम्म।
अ, तो कॉम्पिटिशन्स के टाइम पे थोड़ा पढ़ लेती थी, अगर एग्ज़ाम्स पास होते थे तो वही के एग्ज़ाम से दस दिन पहले पढ़ लिया और फिर एग्ज़ाम्स दे दिए।
हम्म। कई SPORTS पर्सन ऐसे ही करते हैं अ, क्योंकि उनके पास वक्त की कमी होती है। अच्छा गौरी, अ, हर पहलू से हम आपके रूबरू हो रहे हैं, लेकिन क्या कभी ऐसा हुआ है कि गौरी अकेले बैठकर चुपचाप रोई भी है?
सो, 2014 में वर्ल्ड चैम्पियनशिप थी स्पेन में, तो ये वाला कंपटीशन मतलब मेरे दिल के बहुत ही करीब था और I miss the finals दो पॉइंट से। तो वो एक चीज़ है जो मुझे नहीं भूलती कि उसके बाद जब वो वो उस दिन ख़त्म होने के बाद मैं अकेले कमरे में बैठ के रोई थी कि ये कंपटीशन मुझे अच्छा करना था।
फिर कैसे संभाला खुद को?
फिर यही कि मम्मा पापा से बात करी तो उन्होंने समझाया कि कोई बात नहीं, एक ही कंपटीशन है, it's not the end of the world कि आगे और बहुत सारे मैचेस आएंगे। तो उन्होंने बोला कि आगे अच्छा हो जाएगा, तो उन्होंने समझाया तो I was like ठीक है कि हो जाएगा प्रैक्टिस करके।
जी। अ, लगातार हम इन तमाम बातों को रख रहे हैं आपके सामने, लेकिन अ, कुछ चीज़ें और भी हैं जो अभी भी जाननी बाकी हैं। लाइक फ्यूचर प्लान के लिए आपने ये तो कह दिया कि आप विदेश जाकर के फैशन की पढ़ाई करना चाहती हैं। ये ख्याल कब आया कि, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब कोई आदमी एक स्ट्रीम में आ जाता है, उसको छोड़ करके दूसरे स्ट्रीम को चुन पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये फैशन का ख्याल कब से, बचपन से है या?
नहीं, बचपन से तो नहीं, अभी पिछले मैं कहूँगी तीन साल से, तीन साल से मुझे फ़ैशन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था एंड uh, मुझे खुद को तैयार होना बहुत पसंद है, मुझे फ़ोटो शूट्स बहुत पसंद हैं।
हम्म। हम्म।
So fashion styling is a thing कि जिसमें सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं, मेकअप है, फ़ोटो शूट्स है, फ़ैशन है, तो मुझे खुद को स्टाइल करना, लोगों को स्टाइल करना बहुत पसंद है, तो that's why I am choosing this.
जी, और तभी शायद अ, जैकलिन और दीपिका ये दोनों आपको पसंद है, क्योंकि ये दोनों भी फैशन ट्रेंड में रहती हैं काफ़ी। लेकिन अब चलते चलते अगर आप कुछ कहना चाहती हैं JANTA TV के माध्यम से हमारे दर्शकों को, कुछ एक सजेशन या कोई भी बात जो आप कहना चाहती हो।
Uh, मैं कहना चाहूँगी कि हमेशा आप uh, वो करो जो आपके दिल को पसंद हो, क्योंकि अगर आप कोई चीज़ दिल से कर रहे हो तो आप हमेशा उसमें एक्सेल करोगे, लेकिन अगर आप कोई चीज़ बिना दिल के कर रहे हो तो वो कभी अच्छी नहीं होएगी।
जी, और दिल की सुनिए तो सफलता आपके पास है। और अब गौरी के दिल की दो चीज़ें हैं जो गौरी के दिल के करीब है, एक शूटिंग भी है और दूसरा ये फैशन इंडस्ट्री भी गौरी के दिल के अब करीब है। अब गौरी को दोनों में ही बेहतर करना, और हम तो यही चाहेंगे कि वो हिंदुस्तान के लिए खेलती रहें, हिंदुस्तान को पदक दिलाती रहें और बेहतर करती रहें, और ओलंपिक जैसे बड़े मंच पर, बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पर उनका एक बेहतरीन प्रदर्शन उनकी तरफ से हो। गौरी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, और वक्त निकाला आपने, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you. Thank you Saqib. Thank you.
तो इसी के साथ CHAMPION के आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। किसी नए और किसी एक बेहतरीन शख्सियत के साथ आपके सामने एक बार फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।